थोड़ा सा अगर payment gateways की अगर हम बात करें, because startups के अंदर या जनरली I T sector में that is one of the biggest problems. कुछ इंटरनेशनल कंपनीज हैं, let's say जैसे payoneer है, उन्होंने I feel like बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है। मतलब इवन हम लोगों का कम्युनिकेशन बिजनेस है, मैं लंदन में कोई कंसल्टेंट हायर करता हूँ, हम लोग अफगानिस्तान में थोड़ा सा काम कर रहे हैं, मुझे पेमेंट्स करनी है, it's impossible to send money outside. अब तो मंगवाना भी बहुत मुश्किल हो गया है कि आप इस एजेंसी से पहले अपने आप को प्रूव करवाएं, इससे करवाएं, बैंक से करवाएं। सो, जो इंटरनेशनल कंपनीज पाकिस्तान में काम करी हैं, payoneer की वन ऑफ the example जो हम लोग पर्सनली यूज़ भी करते हैं, उनका आपको कितना बड़ा रोल लगता है to support the whole ecosystem?
I think बहुत क्रूशल रोल है um, और जो the ones that are not here, वो उनका कसूर नहीं है, वो कसूर हमारा है। um, उनके लिए कमर्शली अट्रैक्टिव प्रोपोजिशन आप देंगे तो वो आ जाएंगे, राइट? अदरवाइज़ उनको क्या ज़रूरत है कि वो अपने सरदर्दी <laughs> लेके वो करें। यहाँ पे फ्रीलांसर्स ने फिगर आउट किया है कि किस तरह कहाँ पे पे यूज़ करके उसे कहाँ ट्रांसफ़र करें और किस तरह पैसे मंगवाएं। पर I think ये थोड़ा सा ज़रा एक वो गवर्नमेंट को इसके इसको सीरियसली लेना चाहिए। और हमारे एक वो जो माइंडसेट है जो अथॉरिटीज़ का, वो ये है कि जी पता नहीं क्या हो जाएगा कि अगर हमने खोल दिया। And I think there is reason to be cautious and like you know move with with care on this. पर um, ये हमारे अलावा किसी और के ऊपर हम ब्लेम नहीं कर सकते। um, हम तो अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे इंटरनेट बंद कर देते हैं। अगर आपने इम्पैक्ट की बात करनी है तो मंडे को चेलम वाले दिन आपके एक बाइकिया जैसी सर्विस can not function, क्योंकि हर राइडर को फ़ोन कवरेज चाहिए to be able to pick up like you know कि कहाँ से डिमांड आ रही है और कहाँ पे जाना है।